हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। मेरा नाम है आयुष जैन और आज की इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि स्पिरुलीना क्या है, उसको खाने से क्या बेनिफिट्स हमको होते हैं और अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस की क्या राय है उस प्रोडक्ट के बारे में। सबसे पहली चीज़ जो स्पिरुलीना है, ये एक ब्लू ग्रीन एल्गी होता है। नेचुरली समुद्र में, खारे पानी के समुद्र में ये पाया जाता है। स्पिरुलीना को बेस्ट नेचुरल डिटॉक्सीफायर कहा जाता है। नाइनटीन सेवेंटी फोर में फूड एंड एग्रीकल्चर एसोसिएशन ने इसको बेस्ट फूड ऑन अर्थ का दर्जा दिया। नाइनटीन एटी वन में U S Food and Drug Administration ने इसको बेस्ट न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट का दर्जा दिया। नाइनटीन एटी थ्री में West Germany International Food Exposition ने कहा कि ये बेस्ट नेचुरल फूड है। इसी के साथ साथ मैक्सिको एंड सेंट्रल अफ्रीका के लोग इसको कई सौ सालों से यूज़ कर रहे हैं अपने खाने के तौर पर। इसके न्यूट्रिशनल गुणों की वजह से स्पिरुलीना को ideal capsulated food for astronauts भी कहा जाता है। अगर इसके न्यूट्रिशनल वैल्यू की बात करें तो इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में मिलता है। दूध से चौदह गुना ज़्यादा प्रोटीन मिलता है, अंडे से छः गुना ज़्यादा और दालों से तीन गुना ज़्यादा प्रोटीन हमको मिल जाता है। इसी के साथ साथ स्पिरुलीना को विटामिन ई का रिचेस्ट सोर्स कहा जाता है, जो हमारे स्किन के लिए बेनिफिशियल होता है। इसी के साथ साथ विटामिन बी ट्वेल्व का रिचेस्ट सोर्स माना जाता है स्पिरुलीना को, जो कि हमारे गट हेल्थ को मेंटेन करने में मदद करता है। इसी के साथ vitamin B one, B two, B three, B six, B twelve जैसे विटामिन्स भी हमारे स्पिरुलीना के अंदर भरपूर मात्रा में मिल जाते हैं। तो आइए अब बात करते हैं स्पिरुलीना के बेनिफिट्स की। सबसे पहला, स्पिरुलीना के अंदर हमको गामा लिनोलिक एसिड मिल जाता है, जो कि बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और हमारे हार्ट को स्ट्रोक के खतरे से बचाता है। स्पिरुलीना के अंदर भरपूर मात्रा में iron मिलता है, जिसकी वजह से हमारी एनीमिया की कमी को पूरा करता है। इसी के साथ साथ स्पिरुलीना डायबिटीज़ के खतरे को भी कम करता है। विटामिन ई होने की वजह से ये हमारे स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, हमारे स्किन में जो रिंकल्स आ जाते हैं उसको कम करता है। इसी के साथ साथ एक ग्लो आपकी स्किन के ऊपर भी लेकर के आएगा। हाइपर एसिडिटी जिन लोगों को भी दिक्कत रहती है उनके लिए स्पिरुलीना एक बहुत ही बेनिफिशियल प्रोडक्ट है। हाइपर एसिडिटी की दिक्कत को भी ये ख़त्म करता है। स्पिरुलीना हमारे एनर्जी और स्टेमिना को बढ़ाने का भी काम करता है। इसी के साथ साथ स्किन प्रॉब्लम्स में भी स्पिरुलीना काम करता है। एक्जिमा जैसी प्रॉब्लम्स को भी स्पिरुलीना ठीक करता है। हमारे मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करता है, जिससे कि हमारा एक आइडियल वेट मेंटेन होता है। इसी के साथ स्पिरुलीना नए सेल्स को बनाने में मदद करता है।
और कैंसरस सेल्स को भी कम करने का काम करता है। हमारे बॉडी के अंदर एक एसिड बेस का लेवल मेंटेन करता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी एक हेल्दी स्टेट में रहती है। अब बात आती है कि स्पिरुलिना को हमें कब खाना चाहिए और कब नहीं खाना चाहिए। तो आप इसको मॉर्निंग टू इवनिंग कभी भी खा सकते हैं। नाइट में आप इसको अवॉइड कीजिएगा क्योंकि आपका जो एनर्जी लेवल है वो बढ़ जाएगा, जिसकी बाद कि आपको सोने में दिक्कत आ सकती है। अगर इसके सेफ क्वांटिटी की बात करें तो स्पिरुलिना को कोई भी व्यक्ति एक ग्राम से लेकर के चार ग्राम तक ले सकता है एक दिन में। अगर आप एक ग्राम सुबह ले रहे हैं, एक ग्राम शाम को ले रहे हैं, कम्प्लीटली सेफ है। आप इवन चार ग्राम तक भी इसको ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत इसकी वजह से नहीं आती है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने जाना कि स्पिरुलिना क्या है, उसको खाने से क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं, क्या क्या उसके अंदर हमको मिल जाता है और कब हमें उसको खाना चाहिए और कब नहीं खाना चाहिए। सो अग, अगर आपको इस वीडियो से कोई भी वैल्यू मिली है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स को शेयर कीजिए, सो that कि वो भी इस बेहतरीन प्रोडक्ट का बेनिफिट ले सकें। Thank you.